हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanjay Sankhyan और आप देख रहे हैं Hpnotifications by Sankhyan. दोस्तों, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि डिपार्टमेंटल एग्जाम के लिए मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आपके साथ ज़रूर चर्चा करूंगा। तो मैं आज आपके साथ चर्चा के लिए यहाँ पे हाजिर हूँ पे फिक्सेशन से रिलेटेड। ये क्वेश्चन आपको हर पेपर में ज़रूर मिलेगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी का आप डिपार्टमेंटल एग्जाम दे रहे हैं, और ये बहुत एक टिकलिस्ट जैसा क्वेश्चन होता है। तो मैं आपको इसको आज बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इसकी फिक्सेशन कैसे होगी। सबसे पहले तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस क्वेश्चन का, फिर आप इसको डिटेल में इसको पढ़ के एक बार फिर इसको गो थ्रू करना कि इसमें क्या लिखा है। देखिए, इसमें एक इन्होंने जो सिंपली यहाँ आपको बताया कि एक मिस्टर एक्स जो थे वो नायब तहसीलदार थे जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में, और जो इनकी बेसिक पे थी वो थी इक्कीस हज़ार चार सौ दस रुपये। और फिर ये क्या हुआ कि एक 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 दो हज़ार सतारह से ले रहे थे, और इनके बाद इनकी प्रमोशन होती है ऑन ad hoc बेसिस पे। इसको ज़रूर, इस शब्द को ज़रूर समझिए कि ad hoc बेसिस पे इनकी प्रमोशन कब हुई, एक उन्नीस तीन दो हज़ार सतारह में। और उसके बाद ये बाईस दस दो हज़ार सतारह को रेगुलर बेसिस पे प्रमोशन हो गए। मीन्स पहले तो इनकी ad hoc बेसिस पे उन्नीस तीन दो हज़ार सतारह को, और फिर जो उनकी रेगुलर बेसिस पे हुई वो ही बाईस दस दो हज़ार सतारह को। तो इनकी फिक्सेशन कैसे होगी, ये क्वेश्चन पूछा है दोनों तरीकों से। और एक पूछा है कि इनकी डीएनआई क्या रहेगी। डीएनआई को मेन फोकस में रखिए आप, क्योंकि डीएनआई आपको स्पेशली नंबर इसके अलग मिलते हैं, तो आ, कभी डीएनआई नहीं लिखनी है, ऐसा मत करिए। और अब मैं आपके साथ इसके बारे में डिटेल में चर्चा कर रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले आपने ये देखना कि लिखा क्या है, बेसिक पे। बेसिक पे का मतलब होता है pay in pay band, pay in pay band plus grade pay. Means basic pay दो चीज़ों से बनी होती है। जैसे ये देखिए, इक्कीस चार सौ दस जो यहाँ पे बेसिक पे है, इसका मतलब ये हुआ कि सोलह छः सौ दस है प्लस अड़तालीस रुपया। कई बार एग्जामिनर जानबूझ के टिकलिस्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे डाल देंगे कि इक्कीस चार सौ दस बताएंगे, ये हो सकता है आपको ना बताएं, और आगे लिखेंगे कि in the pay band of दस तीन सौ चौंतीस आठ सौ प्लस अड़तालीस सौ। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इक्कीस चार सौ दस में से पहले अड़तालीस सौ माइनस करके तब आपको जो है वो पे इन पे बैंड और ग्रेड पे जो है वो आपको दोनों को अलग अलग लिखना पड़ेगा। ये जो मेन एक क्वेश्चन रहता है। और दूसरा एक है ये जो प्रमोशन है ad hoc बेसिस पे। ad hoc बेसिस का मतलब होता है कि सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ जिस दिन उनकी प्रमोशन हुई उसी दिन इनकी फिक्सेशन हो जाती है, इनके पास ऑप्शन नहीं रहती है F R by one A one के तहत। एफ आर बाई वन के तहत फिक्सेशन का मतलब ये है कि वो चाहें, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के पास एक ऑप्शन रहती है कि वो चाहें तो वो अपनी पुरानी जो उनकी ड्यू इंक्रीमेंट थी पुरानी पोस्ट की, उसको लेने के बाद अपनी फिक्सेशन करा लें। तो आ, मैं उसकी भी आपको फिक्सेशन करके यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, ये मैं आपको एक बताना चाहूँगा कि आपको जब भी फिक्सेशन करनी है तो एक आपका सेट फॉर्मेट होना चाहिए और एग्जामिनर आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आपका जो फॉर्मेट है वो बड़ा एक अच्छा होना चाहिए और प्रॉपरली अगर ये फॉर्मेट नहीं आपका बनता, चाहे आपकी कैलकुलेशन कम है, कैलकुलेशन आपने ठीक करी है, फिर भी आपको जो एग्जामिनर की तरफ से पूरे मार्क्स नहीं मिल देंगे। देखिए आपने क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले, ले लीजिए। इसमें आप एक बार स्क्रीनशॉट लेके ऑलमोस्ट कोशिश करना कि इसी ढंग से आपका एक फॉर्मेट हो। देखिए इसमें पहला कॉलम बनेगा सीरियल नंबर, दूसरा बनेगा पर्टिकुलर, तीसरा बनेगा पे इन पेमेंट, चौथा जो आपका कॉलम बनेगा वो बनेगा ग्रेड पे और पांचवा बनेगा बेसिक पे। और जैसे जैसे मैंने इसको डिटेल में बाइफर्केट करके लिखा है वैसे ही आपको आ, कोशिश करिए कि पेपर में भी आप वैसे ही लिख पाएँ। तो मैंने लिखा कि basic pay of mister X, mister X जरूर लिखिए या जो भी नाम दे रखा है उसका जरूर नाम लिखिए, क्योंकि ये भी एक्सपेक्ट करते हैं जो एग्जामिनर हैं कि आपने ये लिखा है कि नहीं। फिर मैंने लिखा कि बेसिक पे उन्नीस तीन दो हज़ार सतारह को पुराना जो इनका एग्जिस्टिंग बेसिक पे था उसमें, और पोस्ट का नाम भी जरूर लिखिए, उसमें बेसिक पे क्या था। तो देखिए ये मैंने उठाया वहीं से क्वेश्चन पेपर से, इक्कीस चार सौ दस को सोलह छः सौ दस प्लस अड़तालीस सौ में हमने बाइफर्केट कर दिया। अब जब भी आपकी आ, कोई भी प्रमोशन होती है ad hoc बेसिस पे तो इसमें उसी दिन फिक्सेशन रहती है, मीन्स तीन परसेंट की इंक्रीमेंट लगती है। तो मैंने लिखा promotional increment at the rate of three percent of किसका, इक्कीस चार सौ दस रुपये का, और ये बन गया छः सौ बतालीस रुपये। तो हम क्या करते हैं कि इसको नेक्स्ट हायर टेन में इसको कन्वर्ट कर देते हैं, तो ये बनता है छः सौ पचास रुपये। एक इसमें ज़रूर आप देखिए, अगर सपोज करो ये छः सौ चालीस पॉइंट पचास आता, ऐसा भी हो सकता था, तो हमने फिर क्या करना था, छः सौ चालीस लेना था। मीन्स अगर छः सौ इकतालीस है तब हम इसको छः सौ पचास ले लेंगे, अगर छः सौ चालीस पॉइंट पचास है तो हम इसको छः सौ चालीस ही लेंगे। तीसरा जो इसमें कॉलम बनता है, जो रो बनती है, क्योंकि पहले हमने लिखी थी पुरानी पोस्ट की बेसिक पे क्या थी, इंक्रीमेंट लगा दी, और अब हम क्या करेंगे, लिखा मैंने pay fixed of mister X on उन्नीस तीन दो हज़ार सतारह after promotion as tehsildar in the pay band दस तीन सौ चौंतीस आठ सौ प्लस पाँच हज़ार under provision to the rule F R by, means by के तहत जो है वो F R fundamental rule by के तहत इनकी फिक्सेशन होती है। तो हम क्या करेंगे, सोलह छः सौ दस जो था पे इन पे बैंड, इसमें हमने इंक्रीमेंट लगा दी छः सौ पचास रुपये की, तो ये बन गया सतारह दो सौ साठ रुपये। और जो हम ग्रेड पे पहले इनका अड़तालीस सौ था, ये सॉरी मैंने लिखने में गलती कर गया हूँ, तो अड़तालीस सौ के बाद जो तहसीलदार का ग्रेड पे है वो है पाँच हज़ार, तो हम सतारह दो सौ साठ को मैं ऐड कर देंगे पाँच हज़ार, तो ये जो भी एक फिगर आएगा ये आपका बन जाएगा प्रमोशन पे फिक्सेशन। अब जो डीएनआई है, डीएनआई जब, जब आप ad hoc प्रमोशन करते हैं तो इमीडिएटली इसके जो आफ्टर कंप्लीशन और ट्वेल्व मंथ बाद ही इनकी जो है वो इंक्रीमेंट लगती है। तो मीन्स एक सात एक तीन दो हज़ार सतारह को प्रमोशन हुई, तो मीन्स एक तीन दो हज़ार अठारह को इनकी जो है वो डीएनआई हो जाएगी। अगर सपोज करो इनकी प्रमोशन सात तीन दो हज़ार सतारह को ही होती, तब भी जो इंक्रीमेंट थी वो एक तीन, क्योंकि जो इंक्रीमेंट लगती है वो पहली तारीख से ही लगेगी। तो ये तो था पहले तरीका कि विदाउट ऑप्शन। अब मैं यहाँ एग्जांपल ले रहा हूँ विद ऑप्शन, मींस अगर ये ऑप्शन एक्सरसाइज करते हैं कि मैं चाहता हूँ कि मेरी फिक्सेशन जो है वो पहले पुरानी इंक्रीमेंट लग जाए पुरानी पोस्ट की, फिर जो है वो मेरी अभी प्रमोशन की इंक्रीमेंट लगे, तो इसकी फिक्सेशन कैसे होगी, इसका भी एक, एक बार स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिए और कोशिश करिए कि इसी ढंग से लिखें तो ज़्यादा अच्छा आपका आ, रहेगा। तो देखिए इसमें भी कॉलम मैंने बनाया serial number, particular, pay in payment, grade pay और बेसिक पे। बेसिक पे मैंने ले ली कि उसकी पुरानी बेसिक पे क्या थी जब वो प्रमोशन से पहले, और डेट कौन से लेंगे हम, वही डेट लेंगे जिस दिन इनकी फिक्सेशन हम कर रहे हैं। तो ये ले ली सोलह छः सौ दस, अड़तालीस सौ, इक्कीस चार सौ दस, ठीक है। और अब क्या करते हैं, जिस दिन अगर ये ऑप्शन एक्सरसाइज करते हैं under F R by one A one, तो सिर्फ हम इनको पे इन पेमेंट वही रहती है सेम, सिर्फ हम इनको ग्रेड पे देते हैं जो हायर पोस्ट का था, मीन्स पाँच हज़ार है इनका तहसीलदार का, तो ये बन गया इक्कीस सोलह छः सौ दस और पाँच हज़ार, तो ये बन गया इक्कीस छः सौ दस रुपये। फिर मैंने वही पुराने वाली यहीं से उठा के सेम वैसे लिख दी। ये क्वेश्चन में आपको इसी इसी ढंग से लिख रहे हैं तो आपको कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। ये ऊपर वाली लाइन उठा के मैंने नीचे लिख दी, मीन्स पुराने पे ले लिया हमने सोलह छः सौ दस और अड़तालीस सौ और इक्कीस चार सौ दस, ये पुराना ऊपर वाले कॉलम मैंने उठा के यहीं उठा दिया। अब आप लेंगे जिस दिन देखिए इनकी एनुअल इंक्रीमेंट लगती थी, कब लगती थी, तीन एक एक अठारह को, तो एक एक अठारह को इनकी फिक्सेशन कैसे हो जाएगी, आ, इनको मिलेगी पहले पुरानी पोस्ट की इंक्रीमेंट तीन परसेंट के हिसाब से, मींस सोलह छः सौ दस प्लस अड़तालीस सौ इक्कीस चार सौ दस का जो है वो तीन परसेंट इंक्रीमेंट बन जाएगी, ये आएगी छः सौ बतालीस, तो नेक्स्ट जो इसका हायर मल्टीपल बनता है वो बनता है छः सौ पचास। एक चीज़ जरूर रखिए कि आपको ये फिगर भी लिखना पड़ेगा जितना बन रहा है, बाकी चाहे आप यहाँ इस कॉलम में कुछ भी लिखिए पर यहाँ आपको ये बताना पड़ेगा कि कितना बन रहा है, ठीक है। तो इसको मैंने ऐड कर दिया सोलह छः सौ दस को छः सौ पचास रुपये में ऐड कर दिया, तो बन गया सतारह दो सौ साठ और ग्रेड पे अड़तालीस सौ, तो ये बन गया बाईस जीरो साठ रुपये। अब हमने प्रमोशनल इंक्रीमेंट, क्योंकि ये तो थी अपनी इसकी पुरानी पोस्ट की, ठीक है, एनुअल इंक्रीमेंट। अब देंगे हम प्रमोशन की, तो प्रमोशन के लिए जो हम करेंगे वही तीन परसेंट, तो किस पे देंगे, बाईस जीरो साठ पे हम देंगे तीन परसेंट इंक्रीमेंट, तो ये बन जाती है छः सौ इकसठ रुपये अस्सी पैसे, तो मीन्स नेक्स्ट हायर बन गया छः सौ सत्तर रुपये, तो छः सौ सत्तर को हम ऐड कर देंगे सतारह दो सौ साठ को आ, के बीच में, तो ये बन गया सतारह नौ सौ तीस रुपये। और ग्रेड पे, यहाँ हमें ग्रेड पे बदलना पड़ेगा, क्योंकि जब प्रमोशन होती है बंदे की तो उनको एक तो दो इंक्रीमेंटें मिलती है यहाँ पे, और नेक्स्ट हायर ग्रेड पे जो नेक्स्ट प्रमोशन पोस्ट का ग्रेड पे है, तो ये बन जाएगा सतारह नौ सौ तीस प्लस पाँच हज़ार रुपया। और लास्ट में हमें लिखना पड़ेगा डीएनआई, तो डीएनआई जनरली इसमें जब आप ऑप्शन एक्सरसाइज करते हैं तो डीएनआई आपकी चेंज नहीं होती, और जब आपकी जनवरी में लग रही थी तो जनवरी में लगेगी, पर इसमें क्योंकि आप कैलकुलेशन कर रहे हैं आ, सतारह में प्रमोशन हुई, अठारह में एनुअल इंक्रीमेंट आप ले चुके हैं, तो अब इंक्रीमेंट लगेगी एक एक दो हज़ार उन्नीस में। तो ये तो थी फिक्सेशन कैसे होगी। मैं इसी तरह की आपके साथ वीडियो अपडेट करता रहूँगा, बट मैं ये सारा तभी पॉसिबल हो पाएगा अगर आप मेरे चैनल को देखते रहेंगे और इंटरेस्ट से इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें, ताकि मेरा भी एक मोरल और मोटिवेशन बनी रहे। आ, मेरा आपसे अनुरोध जरूर रहेगा कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, ताकि और भी मैं कोशिश करूँगा बहुत वीडियो अपडेट करने की। जैसे लीव कितने प्रकार की होती है, मैं देख रहा था मैक्सिमम एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि लीव नॉट ड्यू और ऑर्डिनरी लीव में क्या फ़र्क है, तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। पेंशन कैसे कैलकुलेशन की जाती है उस पर भी मैं कैलकुलेशन करके आपको बताने की कोशिश करूँगा। बट प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर जरूर करिए। और मेरे चैनल का नाम है Hpnotifications by Sankhyan. Video अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करिए और इसी तरह की मैं वीडियो आपके साथ अपडेट करता रहूँगा। Keep watching Hpnotifications by Sankhyan. जय हिंद, Jai Himachal.